हेलो मेंबर्स, टीसीएस को आज के दिन हमने ट्रेड किया था and monthly volume breakout trading strategy के अकॉर्डिंग हमने टीसीएस को आज के दिन ट्रेड किया था और मॉर्निंग में अपने TELEGRAM CHANNEL पर भी ये स्टॉक शेयर किया था। डे टाइम फ्रेम पर देखिए, जिस लेवल पर ये स्टॉक हमको मिला था सेम उसी लेवल पर यहाँ पर एक लाइन पुटअप, एक रेंज पुटअप करेंगे। प्रीवियस सपोर्ट, जैसे कि ये हमारा एक सपोर्ट है, इसको और भी हम आगे की तरफ अगर स्ट्रेच कर दें तो सेम लेवल का ब्रेकआउट अप साइड की तरफ मार्केट ने आज दिया था एक गैप अप के अकाउंट, एक गैप अप के अकॉर्डिंग। प्राइस देखिए इस सपोर्ट के नीचे जब आ रहा है, यहाँ से देखिए up side, up side, up side, और जब नीचे की साइड में गिर रहा है तो बड़ा मूव, और अगेन प्राइस हमारा उसी लेवल पर आ गया है जिस लेवल से ये नीचे की तरफ गिरा था। तो एक अच्छा और डिसेंट सा मोमेंटम हमको दिखाया था और टिक बाई टिक हम इसको अपने TELEGRAM CHANNEL पर लगातार अपडेट करते चले जा रहे थे। यहाँ पर सबसे पहले हम अपनी ट्रेड बुक ओपन करते हैं। सो लॉग इन करेंगे यहाँ पर सीधे espresso, okay, and pre log in है, परफेक्ट। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग अपनी पोजीशन बुक देखेंगे। सो पोजीशन बुक में आप देखिए ओवरऑल जो हमारा आज का प्रॉफिट है fifteen thousand five hundred fifty rupees का प्रॉफिट है एंड एक स्ट्रेच्ड टारगेट हमारा ये था आज के दिन का। इसको रिफ्रेश करते हैं क्योंकि इसके पहले पहले का जो हमारा टारगेट था वहाँ पर हमने साइन दे दिए थे कि यहाँ से हम निकल सकते हैं और उसके पहले ही बोला था कि कुछ क्वांटिटीज निकाल दीजिए, बाकी को होल्ड कीजिए आगे की तरफ। TELEGRAM CHANNEL आप मेरा विजिट कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ऑर्डर बुक देखते हैं। ऑर्डर बुक में देखिए फाइव हंड्रेड क्वांटिटीज के साथ ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था। एंट्री जो हमने इसके अंदर ली थी अपनी three two two six point nine zero पर हमारी एंट्री थी। स्टॉप लॉस जो हमने इसके अंदर लगाया था three two two zero point eight five का हमारा स्टॉप लॉस था। ये सारी की सारी हमारी क्वांटिटीज़ हैं एंड जो ऑर्डर हमने एग्जीक्यूट किया था three two two six point nine zero पर हमारा सारा का सारा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो चुका था। रिफ्रेश कर लेते हैं इसको एक बार। एक काफ़ी अच्छा मोमेंटम हमको टीसीएस ने दिखाया था बिकॉज आईटी सेक्टर को अगर हम देखेंगे मॉर्निंग से ही तो उसमें एक बुलिश मोमेंटम था और निफ्टी ने भी एक गैप अप मूव देकर के नाइन फिफ्टीन के लो को प्रोटेक्ट करके हाई को ब्रेक किया था। अभी आगे चल करके देखेंगे, पोजिशन बुक पर वापस आते हैं। याद होगा कल के ट्रेड में हमने कहा था कि कल का ट्रेड हमारा स्मूथ ट्रेड नहीं था बिकॉज उसने बहुत हम लोगों को होल्ड करवाया था और आज का ट्रेड बहुत स्मूथ ट्रेड था बिकॉज वन वे मोमेंटम था हमारे सेक्टर क्योंकि साइड अप ट्रेंड में था इस वजह से। तो अभी आगे चल करके इसको lower and high time frame पर दोनों पर देखते हैं और कौन सी मंथली वॉल्यूम के बारे में डिस्कशन करना है उसको भी देखते हैं। तो वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा। आज के ट्रेड को समझने से पहले हमें दो कॉन्सेप्ट्स को बहुत अच्छी तरह से क्लियर कर लेना होगा क्योंकि जो हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया था इसमें दो तरह के सिस्टम्स का हमने एक साथ यूज़ किया था। सबसे पहला तो बिल्कुल बेसिक सा है कि प्राइस अगर किसी भी रेंज पर, जैसे कि ये हमारा कोई एक सपोर्ट पॉइंट है, जब जब इस जगह पर आ रहा है यहाँ से ये ऊपर उठने की कोशिश कर रहा है, मतलब कहीं ना कहीं इस लेवल से इसको बायर्स मिल रहे हैं जो कि प्राइस को अपसाइड की तरफ ले जाने की कोशिश करते हैं और यहीं से एक बड़ा सा मूव आपको डाउन साइड की तरफ देखने को मिल रहा है और प्राइस मेरा नीचे की तरफ ऐसे गिर जाए, मतलब सेम लेवल जहां से प्राइस हमारा बार बार अप साइड की तरफ उठने की कोशिश कर रहा था, अगेन यहीं से प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ गिर जाए और बड़ा सा मोमेंटम हमको अगर मार्केट दिखा देती है, यानी कि ये सपोर्ट ब्रेक हुआ।
प्राइस और इस
अब यहीं पर दूसरी चीज देखिए, वॉल्यूम्स एकदम से इंक्रीज हो जा रही हैं। अब ये प्रीवियस मंथ का पूरा चार्ट है। प्रीवियस मंथ से हमारा मतलब है कि ये जो वॉल्यूम आई है इसको समझते देखिए, ये हमारी वॉल्यूम्स हैं, यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो।
अब देखिए।
फर्स्ट थिंग, अभी हमने आपसे कहा कि दो सिस्टम्स का हमने इसके अंदर यूज किया था। Number one, support and resistance. Price एक लेवल से सपोर्ट ले रही है, इस एक लेवल से बार बार प्राइस हमारा सपोर्ट ले रहा है और के नीचे की दिशा में जाकर के प्राइस ब्रेकआउट कर देता है। एंड इस ब्रेकआउट के बाद में प्राइस का जो मोमेंटम है वो डाउन साइड की तरफ हमको दिखता है। ये मार्केट नीचे की तरफ गिर रही है, इसको गिरने दीजिए। अब यहाँ पर हम क्या चीज़ें देख रहे हैं कि जैसे ही प्राइस हमारा अप साइड की तरफ आ रहा है, याद होगा एक सिस्टम ने आपको बताया था कि प्राइस के हाइस किस तरह से ब्रेक हो, प्राइस कैसे अपने हाइस को ब्रेक कर, एंड प्राइस अपने हाइस को ब्रेक करते हुए अगेन जिस कैंडल ने ब्रेकआउट दिया था, एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का ब्रेकआउट दिया था, प्राइस हमारा अगेन उसी सपोर्ट तक चला जाता है। कैसे? प्राइस में यहाँ से जो मोमेंटम आता है वो अपसाइड की तरफ का आ रहा है और यहाँ से प्राइस हमारा अप ट्रेंड में। यहाँ पर जाते ही क्या हो रहा है ना कि प्राइस हमारा स्टक हो रहा है, बट वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं। जैसे ही प्राइस हमारा हमारे रेजिस्टेंस लेवल पर आया है, इस कैंडल के हाई पर जैसे ही प्राइस गया, इसने गैप अप ओपनिंग दे दी। समझ पा रहे हैं? मतलब जिस सपोर्ट को ब्रेक करने के बाद में प्राइस ने इतना बड़ा एक मोमेंटम हम लोगों को दिखाया था, अगेन प्राइस हमारा उसी लेवल पर चला गया और इस वाले रेजिस्टेंस के ऊपर में जाकर के इसने गैप अप ओपनिंग दे दी। अब अगर प्राइस को अप साइड की तरफ जाना है तो जाहिर सी बात है कि जिस सपोर्ट को ब्रेक करके प्राइस नीचे की तरफ गया था, इसी सपोर्ट पर सपोर्ट लेकर के मार्केट हमारी अप साइड की तरफ भी जा सकती है। मॉर्निंग में हमको सपोर्ट किसका मिल गया? हमने देखा कि निफ्टी ने भी एक गैप अप ओपनिंग दे दी और निफ्टी की गैप अप ओपनिंग कुछ इस तरह की थी कि 9:15 की हमारी ये जो कैंडल बनी है, प्राइस अपने इस लो को प्रोटेक्ट कर रहा था और हाई के पास तक चला गया। हमने मॉर्निंग में आपसे कहा था कि टीसीएस को डे हाई के ऊपर देखना, अगर ये निकलता ना तो अच्छा मूवमेंट दे करके जाएगा, इसके अंदर सेलिंग मत देखना, क्योंकि कहीं ना कहीं मॉर्निंग में मार्केट को देख करके, निफ्टी 50 को देख करके लग रहा था कि इसके अंदर का जो मोमेंटम है ये अपसाइड की तरफ हमें मार्केट शो कर सकती है। जैसे ही टीसीएस ने अपसाइड का मोमेंटम दिखाया, इसके अंदर एक बहुत बड़ा मूव आया। सबसे पहले अपसाइड का एक मोमेंटम आया और प्राइस ने क्या किया, रिट्रेसमेंट लिया, इसने एक रिट्रेसमेंट लिया। अब रिट्रेसमेंट कहाँ तक हो सकता है इसके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने स्टॉप लॉस कहाँ पर लगाया है। ऐसा भी होगा कि रिट्रेसमेंट प्राइस के अंदर आया, बहुत से लोग निकल गए होंगे, ये तो कहीं नहीं जाने वाले, ये गिर जाएगा। यहाँ पर एक सही स्टॉप लॉस हमें मालूम होना चाहिए कि स्टॉप लॉस हम कहाँ पर लगा सकते हैं। हालांकि जहां तक हमारा <laughs> स्टॉप लॉस लगा था वहां तक प्राइस नहीं आया। अब इसको लक बोलिए या कुछ भी बोलिए कि प्राइस उस लेवल तक नहीं आया और यहीं से अप साइड का मोमेंटम हो गया और पूरे दिन टीसीएस नहीं गिरा है, लास्ट मोमेंट तक टीसीएस अप साइड की तरफ ही रहा। तो वापस अपने टॉपिक पर आते हैं। फर्स्ट थिंग क्या थी कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस को हम लोग देख रहे थे। तो इस तरह से मार्केट ने क्या किया कि जिस सपोर्ट के ऊपर प्राइस हमारा सपोर्ट ले रहा था, ये वाला लेवल, इसको ब्रेक करके नीचे की दिशा में मार्केट गई और सेम लेवल पर जब प्राइस वापस गया है, सेम लेवल पर जब प्राइस हमारा वापस गया तो यहीं से सपोर्ट लेकर के हमने इसको अप साइड की तरफ ट्रेड कर दिया। हमारी इंपॉर्टेंट कैंडल कौन सी बन गई थी आज के दिन में, ये वाली कैंडल। अब आते हैं दूसरे सिस्टम पर, वॉल्यूम्स को लेकर के क्या था। Monthly Volume का मतलब ये होता है, यहाँ पर प्राइस को हम हटा देते हैं, डिलीट। Monthly Volume के प्रीवियस मंथ की वॉल्यूम्स कमजोर हो रही हैं, ये हमारी प्रीवियस मंथ की वॉल्यूम्स हैं। इसके बाद में हो क्या रहा है ना, एक जो सबसे हाईएस्ट वॉल्यूम निकल के आ रही है प्रीवियस मंथ की ये वाली है, बट रनिंग मंथ में, रनिंग पीरियड में जो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए काफ़ी अच्छे ब्रेकआउट हो गए थे अपसाइड की तरफ, और यही वो वॉल्यूम थी जिसमें प्राइस हमारा नीचे की दिशा तक गिरा था। याद है वो जो बड़ी सी कैंडल अभी हमने ड्रॉ की थी वो नीचे की तरफ गिर गई थी। एक्चुअली उसने वॉल्यूम का ब्रेकआउट दिया था और वो प्रीवियस मंथ नहीं था, वो लेटेस्ट जुलाई था। जुलाई में मार्केट ने डाउन साइड की तरफ ब्रेकआउट दिया विद वॉल्यूम। अब क्या हुआ कि ये जो वॉल्यूम आई थी ये हमारा सिग्निफिकेंट पॉइंट बन गया, ये एक इंपॉर्टेंट कैंडल बन गई। इस इंपॉर्टेंट कैंडल के पास में जैसे ही मार्केट आएगी, अब वो चाहे तो डाउन साइड की तरफ हो या फिर वो अप साइड, अगर वो आती तो यहाँ से उसको रिजेक्शन लेने ही पड़ेंगे, लेकिन इसको कंफर्म करने के लिए और भी एलिमेंट्स की आपको मदद लेनी होगी। अभी हमने कहा कि संडे या फिर सैटरडे को मे भी हम चांस ऐसा है कि इसके ऊपर एक फुल लेंथ वीडियो हम अपलोड करेंगे। अभी के लिए सिर्फ इतना समझिए कि वॉल्यूम्स के आधार पर, क्योंकि प्रीवियस मंथ की जितनी भी वॉल्यूम्स थी सबका ब्रेकआउट यहाँ पर मिल गया। जो सपोर्टिव लेवल था, जिस सपोर्ट को ब्रेक करके इस हैवी वॉल्यूम की कैंडल ने ब्रेकआउट दिया था डाउन साइड की तरफ, इस वॉल्यूम के ऊपर यानी कि इस कैंडल के ऊपर हमको मिल गया हमारा प्राइस। यहाँ पर ट्रेड काफ़ी कॉन्फिडेंट के साथ हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं बिकॉज ये बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन जाता है प्राइस के माध्यम से भी और वॉल्यूम के माध्यम से भी। और ये जो वॉल्यूम आई थी ना, फिर इससे ज़्यादा फिर पूरे मंथ में, रनिंग मंथ में भी इससे ज़्यादा वॉल्यूम्स आई नहीं है। तो आई होप अभी जितने भी पॉइंट्स हमने समझाने की कोशिश की क्लियर हुए होंगे। ड्राइंग्स के थ्रू काफ़ी सारी चीज़ें आसान हो जाती है समझना, सब कुछ डिलीट। अब चलते हैं हम लोग अपने charts के ऊपर। यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, कुछ इस तरह का हमारा सपोर्ट फॉर्म हुआ, ये हमारा सपोर्ट एरिया है। जो भी हमने कहा था कि अगर हम इसको स्ट्रेच कर देते तो लेवल्स हमारे यहाँ तक निकल के आएंगे। ये हमारा एक सपोर्ट जोन बन जाता है। अब इस सपोर्ट के पास में क्या हो रहा है ना, ये प्रीवियस मंथ का पूरा का पूरा सपोर्ट है। जब यहाँ पर आप वॉल्यूम्स को ऑन कर दोगे तो देखिए क्या हुआ। प्रीवियस मंथ कहाँ से हमारा शुरू हो रहा है, फर्स्ट जून। इसके बाद से लेटेस्ट इलेवेंथ ऑफ जुलाई को सबसे ज्यादा वॉल्यूम आई है, यानी कि पूरे मंथ में इतनी वॉल्यूम नहीं आई है। इस मंथ की वॉल्यूम का जो ब्रेकआउट दिया हमारा इलेवेंथ ऑफ जुलाई की कैंडल ने दिया है। अब प्राइस ने क्या किया है कि हमारे इस सपोर्ट को नीचे की दिशा में डाउन साइड में ब्रेक कर दिया। अब ब्रेकआउट के बाद में मार्केट नीचे की तरफ ही गिरी है। देखिए ये सपोर्ट बना, इसको नीचे की तरफ ब्रेकआउट कर दिया। ब्रेकआउट कर देने के बाद में प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिरा, मतलब ये जो ब्लैक वाली कैंडल है ना, इसके लोस को मार्केट लगातार ब्रेक करती चली जा रही है। यहाँ पर देखिए इसका ये लो ब्रेक हो रहा है। अब लो ब्रेक होने के बाद में क्या हो रहा है कि प्राइस जब तक नीचे की दिशा में है वो गिर रहा है, चलिए, लेकिन जैसे ही प्राइस हमारा इलेवेंथ ऑफ जुलाई की रेंज के अंदर में आया, इसके अंदर वॉल्यूम्स इंक्रीज होने शुरू, वॉल्यूम्स हमारी बढ़ने लग गई। और अब जो मार्केट में हमें प्राइस मिला वो इलेवेंथ ऑफ जुलाई की कैंडल के अपसाइड में मिला। देखिए यहाँ पर इलेवेंथ ऑफ जुलाई की कैंडल किस तरह से रिएक्ट कर रही है। प्राइस जब जब इस लेवल पर आ रहा है अपसाइड के मोमेंटम्स आ रहे हैं, यहाँ पर आ रहा है इसको फिर से सपोर्ट मिला। अब अगर मार्केट को नीचे की दिशा में गिरना है तो ये गिर जाना, इस लेवल पर आया और यहाँ से नीचे की तरफ गिर जाए, बट प्राइस सेम लेवल से हमारा सपोर्ट ले रहा है अपसाइड की तरफ। और ये वाली जो हमारी कैंडल है इलेवेंथ ऑफ जुलाई की कैंडल, प्राइस जैसे ही अपने इस हाई के पास तक पहुंचा, देखिए इसके मोमेंट्स कितने अच्छे मोमेंटम। इससे से क्या हो रहा है ना कि वॉल्यूम और प्राइस इन दोनों को अगर हम मिक्स कर देते हैं, मैच कर लेते हैं ना अपने ट्रेडिंग के सिस्टम में, बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ हम अपने ट्रेड्स को होल्ड कर पाएंगे। एक तो एनालिसिस करने में भी कॉन्फिडेंस आता है, डे टाइम फ्रेम पर ही अभी हम लोग हैं यहाँ पर, कहीं लोअर टाइम फ्रेम पर नहीं गए, और डे टाइम फ्रेम पर ही रीड करने के बाद में बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर मे बी क्लियर हो गई होंगी।
अब चलते हैं वापस से हम लोग फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर। फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर देखिए क्या हो रहा है। अच्छा, यहाँ पर ये जितनी सारी ड्राइंग्स हैं इन सारी ड्राइंग्स को हम हटा देते हैं, सभी ड्राइंग्स को हमने हटा दिया। एक स्विंग हम ड्रॉ कर लेते हैं, ये वाला स्विंग। मार्केट ने सेम लेवल पर सपोर्ट लिए और नीचे की तरफ ब्रेकआउट है वॉल्यूम्स के साथ में। जिस कैंडल ने ब्रेकआउट दिया इसका लो और हाई मेरे लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। अब देखिए मार्केट जब इलेवंथ ऑफ जुलाई की कैंडल के नीचे तो उसके डाउन ट्रेंड्स हैं और जैसे प्राइस अप साइड की तरफ जा रहा है वॉल्यूम्स इंक्रीज करते हुए मार्केट अप साइड में देख रहे हैं वॉल्यूम्स बढ़ रहे हैं और प्राइस मेरा अप साइड की तरफ जा रहा है। यहाँ पर भी क्या हुआ है कि प्राइस ने अपने स्विंग्स को ब्रेक कर दिया और एक गैप अप ओपनिंग दिखा दी। गैप अप किया, एक रेजिस्टेंस है, अब कोई भी एक रेजिस्टेंस पॉइंट है, मार्केट उस रेजिस्टेंस के नीचे ट्रेड कर रही है, लगातार वो ट्रेड कर रही है। जैसे कि यहाँ, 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 फिर से नीचे की तरफ गिर रही, फिर से अप साइड की तरफ, फिर से वो नीचे की तरफ गिर रही और सेम लेवल पर जाकर के प्राइस अगर एकदम से गैप अप ओपनिंग दे देगा तो क्या होता है कि जिस लेवल को प्राइस ब्रेक करने की कोशिश कर रहा था बार बार, आज वॉल्यूम्स के साथ उसके ब्रेकआउट हुए हैं। क्लियर है? अब देखिए यहाँ पर क्या हुआ कि एक ब्रेकआउट हमें देखने को मिला। सेम मार्किंग्स हम रहने देते हैं, वापस चलते हैं फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर। देखिए मॉर्निंग में टीसीएस के अंदर कितने अच्छे वॉल्यूम्स आए थे, मतलब कि वॉल्यूम्स के साथ प्राइस ने अप साइड में हमें ब्रेकआउट दिए थे हमारे लेवल के ऊपर। और जैसे ही प्राइस ने इस स्विंग को ब्रेक किया, जैसे प्राइस ने इस वाले स्विंग को ब्रेक किया था, हमने यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया एक रिट्रेसमेंट के बाद में। और ये वाली जो कैंडल थी इसके नीचे जस्ट शायद हमने अपना स्टॉप लॉस लगाया था, थ्री टू टू जीरो के आसपास का हमारा स्टॉप लॉस था और टारगेट्स वगैरह आपको सारे मालूम ही हैं। तो इस तरह से ओवरऑल टीसीएस को हमने ट्रेड किया था। कोई भी ट्रेड अगर आपको एग्जीक्यूट करना ना, कोई भी ट्रेड आप किसी भी सेगमेंट के ऊपर काम करो, कोई भी ट्रेड अगर आप एग्जीक्यूट कर रहे हो तो उसमें हमें देखना होगा कि एक्चुअली वहाँ पर हम लोग किन लेवल से ट्रेड कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हम गए मार्केट में कहीं पर भी हमको लगा और हमने ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। यहाँ पर जो हमारे फर्स्ट टारगेट थे वो three two three two five zero point one zero का हमारा टारगेट लेवल था। इसके बाद हमने स्ट्रेच किया अपने टारगेट को, देखिए प्राइस अपसाइड की तरफ गया, यहाँ पर इसने एक स्विंग लगाया। हमने क्या किया थ्री टू फाइव एट पर एग्जैक्ट जब आप इस रेड वाली कैंडल, इस वाले स्विंग का जो हाई है हमारा थ्री टू फाइव एट, देखिए इस ब्लैक वाली कैंडल का हाई एग्जैक्ट इस वाली कैंडल पर हमने अपनी एग्जिट कर दी थी। जितनी क्वांटिटीज थी सारी की सारी निकाल दी थी। आई होप कि जो भी पॉइंट्स अभी हमने समझाए आपको क्लियर हुए होंगे, समझ में आया होगा। टारगेट्स के लिए भी डे टाइम फ्रेम के लेवल का ही हमने कहीं ना कहीं यूज़ किया था, बट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या थी जो अभी हमने समझाया कि एक ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले आपके पास आपका खुद का एक सिस्टम हो जिससे कि आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो। अब मान लीजिए अपने TELEGRAM CHANNEL के थ्रू काफ़ी सारा सपोर्ट हम लाइव मार्केट में भी आपको करते रहते हैं, प्राइवेट TELEGRAM CHANNEL भी है और पब्लिक TELEGRAM CHANNEL भी, लेकिन जितना चाहते हैं कि वहाँ पर आपको सपोर्ट हम देते रहें, लाइव मार्केट में आपको थोड़ी बहुत हेल्प मिलती है, लेकिन फिर भी आपको खुद प्राइस को रीड करना होगा। आप कहीं से भी कितनी भी आप कॉल्स ले लो, किसी से भी जाकर के आप हेल्प ले लो, लेकिन जब तक खुद आप उस चीज़ में माहिर नहीं हो ना, तब तक वहाँ से प्रॉफिट नहीं निकल के आएगा।
इसीलिए किसी तरह का कोई पेड प्रोग्राम नहीं है अपना कि हम कॉल देने के लिए हम, हम चाहें तो पेड सिस्टम शुरू कर सकते हैं। बहुत से लोग हैं कि जो कॉल कर दे, मैसेज भी करेंगे कि आपका कोई पेड सिस्टम है क्या, कोई पेड TELEGRAM CHANNEL है क्या जहाँ पर आप कॉल्स वगैरह दो। हमें मालूम है कि आप चाहे जितनी भी कॉल्स वगैरह ले लो, वहाँ से आपको प्रॉफिट नहीं होना है, नहीं होना है, नहीं होना है। बहुत से लोग इस तरह के स्कैम वगैरह में फंसते हैं जब तक खुद आप उस चीज़ में एनालिसिस करने में खुद ब खुद प्रैक्टिशनर नहीं हो। जितना हो सके उतना समय मार्केट को दो, जितना हो सके उतनी प्रैक्टिस करो, जितना हो सके उतना ही अभ्यास करो इसके अंदर। Thank you and I hope कि जो भी पॉइंट्स हमने समझाए क्लियर हुए होंगे। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा। एंड अब हम लोग मिलेंगे अपने कल के ट्रेडिंग सेशन में। कोई भी अच्छा सा स्टॉक होगा ट्रेडेबल तो आप लोगों के साथ उसको हम ज़रूर शेयर करेंगे। थैंक्स एंड कल मिलते हैं।